आप लोग पेपर देख लीजिए, पेपर का लेवल कैसा आया है, क्वेश्चंस कैसे पूछे गए हैं। आंसर तो हमको नहीं मिल पाए हैं, आंसर की मैं आप लोगों को थोड़ी देर के बाद प्रोवाइड करा दूंगा। तो जिन बच्चों का आगे आने वाले शिफ्टों में एग्ज़ाम लगा हुआ है तो वो सभी बच्चे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो क्वेश्चंस देख लीजिए, आंसर की मैं आपको कुछ समय के बाद प्रोवाइड करा दूंगा। तो देखिए ये पार्ट जो है ना, ये इंग्लिश वाला पार्ट है। Which of the following is not found in a car, देख सकते हैं। A sister, a sister's husband is called in English as. ये देखिए इंग्लिश के क्वेश्चंस पूछे गए थे। क्वेश्चंस का लेवल आप देख रहे हैं, क्वेश्चन तो अच्छे खासे पूछे गए हैं, ठीक ठाक क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो अगर आप लोगों ने थोड़ी सी भी अगर तैयारी की होगी तो पेपर आप लोगों का अच्छा गया होगा। जैसे कि देखिए हिंदी में कैसे क्या क्वेश्चंस पूछे गए हैं, किस वाक्य में निश्चयवाचक सर्वनाम का प्रयोग हुआ है, ये देखिए क्वेश्चंस पूछा गया है। कौन सा शब्द नी उपसर्ग से बना है? नी उपसर्ग से निर्वास, निरोग, निश्चल, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। वाक्यांश के लिए एक शब्द कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? सुमेलित नहीं है। जिसने मृत्यु को जीत लिया है उसको कहते हैं मुमूर्षु। जो खुले हाथों से दान करता हो उसे कहते हैं दानी। जैसा पहले था वैसा ही, यथा विधि। मुहावरा और अर्थ की दृष्टि से कौन सा युग्म सही नहीं है? गूंगे का गुण होना, एक लोगों ने मतलब आंसर लगाया है फिलहाल तो। गूंगे का गुण होना, बोल ना पाना, गीदड़ भपकी दिखावटी भय। उपयुक्त में से एक से अधिक, गोबर गणेश, बिल्कुल बुद्धू। गूंगे का गुण होना, बोल ना पाना। वक्रोक्ति जीवित के रचनाकार कौन है? ये देखिए क्वेश्चन पूछा गया था। बीती विवावरी जागरी अंबर पनघट में डुबो रही तारा घट उषा नागरी। उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? क्वेश्चंस तो अच्छे पूछे गए हैं हिंदी में भी। रक्त मांस के सड़े, रक्त मांस के सड़े पंख से उमड़ रही है महाघोर दुर्गंध, रुक हो उठती है श्वास। उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा रस है? 22 से 26 वर्ण तक के चार चरणों वाला छंद, ये क्या कहलाता है? ये क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, बहुत ही सिंपल पेपर पूछा गया है। हिंदी भी आपकी ठीक ठाक आई है। राज्य भाषा विधेयक उन्नीस को किसने प्रस्तुत किया था? देखिए ये क्वेश्चन पूछा गया था। मेरी भव बाधा हरो, राधा नागर सोए, जात तन की झाई परे, श्याम हरितुत होई। उपयुक्त पंक्तियों में किस छंद का उदाहरण है? देखिए क्वेश्चन ये पूछा गया है।
विकारी शब्द का अर्थ क्या होता है? ये क्वेश्चन पूछा गया था। मध्यम पुरुष एक वचन का मूल रूप क्या होता है? हिंदी में कौन सा अव्यय शब्द संबंध तत्व का कार्य करता है? ये क्वेश्चन देखिए पूछा गया था। तीन का विकास किस संस्कृत शब्द से हुआ है? क्वेश्चंस देख लीजिए कि क्वेश्चंस कैसे पूछे गए हैं, और जिन बच्चों का आगे आने वाले शिफ्टों में अगर एग्जाम लगा हुआ है तो उसी के हिसाब से तैयारी आप लोग कीजिएगा, इससे आप लोगों को एक आइडिया हो जाता है। सुहावना कौन सा प्रत्यय है? सुहावना कौन सा प्रत्यय? गुणवाचक, करणवाचक, भाववाचक, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। जब शब्दों का अर्थ सीमित एवं संकुचित क्षेत्र से निकलकर अधिक विस्तृत हो जाता है उसे क्या कहते हैं? बादल खूब गरजे किंतु वर्षा नहीं हुई, कौन सा वाक्य है? अनिल हंसता है, कौन सी क्रिया है? यह क्वेश्चन देखिए पूछा गया था। ब्राह्मी लिपि की उत्पत्ति कहां से हुई है? यह क्वेश्चन था। आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं का मूल स्रोत से एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया है। कौन सी ध्वनि युग्मित ध्वनि है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पूछे गए हैं। तथैव का संधि विच्छेद क्या होगा? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन, तथा धन ऐप। तो हिंदी के क्वेश्चन जो है आप लोगों के काफी सिंपल पूछे गए हैं मेरे हिसाब से। अब आपके हिसाब से अगर आप लोगों ने पढ़ा होगा तो बहुत ही सिंपल सा। फीफा महिला विश्व कप 2023 फुटबॉल फाइनल किस टीम ने जीता है? इंग्लैंड, स्पेन, नीदरलैंड, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। द एक्सॉर्सिस्ट सर्वश्रेष्ठ पिक्चर ऑस्कर के लिए नामांकित होने वाली पहली डरावनी फिल्म है जिसके निर्देशक विलियम फ्राइडकिन का हाल ही में सत्तासी वर्ष की आयु में निधन हो गया। यह फिल्म इसी नाम से लिखे गए किसके उपन्यास पर आधारित है? केरल के पूर्व सीएम ओमन चांडी जिनका हाल ही में निधन हो गया, लगभग तिरपन वर्षों तक लगातार केरल के किस निर्वाचन क्षेत्र से विधायक बने रहे? महिलाओं की स्थिति पर संयुक्त राष्ट्र आयोग द्वारा किस देश को निष्कासित किया गया था? ईरान में हिजाब पुलिस हिरासत के दौरान किस महिला की मौत हुई थी? हिना रब्बानी खार की मृत्यु हुई थी, ये आपको ध्यान में रखना है। क्षय रोग मुक्त भारत अभियान के राष्ट्रीय राजदूत और निक्षय मित्र का नाम क्या था? ये क्वेश्चन पूछा गया था। एच वन गगनयान के मानव मिशन में कितने दिनों के लिए कितने अंतरिक्ष यात्रियों को भेजा गया था, भेजा जाना था? मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने कहा महाकवि सुब्रमण्यम भारतियार की प्रतिमा का अनावरण किया? यह क्वेश्चन देखिए पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, निम्नलिखित देशों में से किसकी भारत के साथ सबसे अधिक लंबी सीमा है? यह क्वेश्चन देखिए पूछा गया था। निम्नलिखित नगरों में से कौन सा नगर कर्क रेखा के उत्तर में अवस्थित है? यह क्वेश्चन था। निम्नलिखित नदियों में से सबसे बड़ा जलग्रह क्षेत्र किसका? यह क्वेश्चन पूछा गया था। थार्नवेट की योजना के अनुसार पूर्वी बिहार की जलवायु किस प्रकार की है? यह क्वेश्चन देखिए पूछा गया था।
यानी कहने का मतलब है जीके वाला जो सेक्शन था, जीके वाला सेक्शन भी अच्छा खासा पूछा गया, चाहे करंट अफेयर्स हो या जीके जीएस। मोटा अनाज की चमत्कारिक अनाज और भविष्य की फसल कहा जाता है क्यों? भारत के कुल भूमि क्षेत्र में, वन मिनट ऊपर हो गया, इसे नीचे कर लेते हैं। हाँ, भारत के कुल भूमि क्षेत्र में पर्वतों का हिस्सा है। जीवाश्म ईंधन किस प्रकार के संसाधनों के उदाहरण हैं? चंद्रयान थ्री कहां से प्रक्षेपित किया गया था? महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? यह क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, उपयुक्त में से कोई नहीं। चंपारण आने के लिए किसने गांधी जी को राजी करने के लिए निर्णय लिया था? बहुत ही सिंपल सा पेपर आया, बहुत ही सरल। लखनऊ समझौता कब हुआ था? असहयोग आंदोलन को निलंबित किया गया था। देखिए आंसर की मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, अगर मैं आपको अभी आंसर बताऊंगा तो ये हो जाता है कि कुछ के मैं आपको आंसर बता रहा हूं और कुछ के आंसर नहीं बता रहा हूं, इसलिए मैं आपको जो आंसर की मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, सारे क्वेश्चंस के आंसर मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा अगले वीडियो में। सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल का आरंभ किसने किया था? दे सकते हैं। उन्नीस सौ बारह में पटना में होने वाले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? उन्नीस सौ बयालीस के आंदोलन में लोगों ने सियाराम सिंह की अगुवाई में कहां पर राष्ट्रीय सरकार की स्थापना की घोषणा की थी? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान ब्रिटिश सेना के किस सेनापति को कुंवर सिंह के विरुद्ध भेजा गया था? अब यहां पे से देखिए आपकी जो है मैथ वाले क्वेश्चन से स्टार्ट हो जाते हैं। तो देखिए मैथ वाला जो सेक्शन आप लोगों का है, देख देख लेते कैसे क्वेश्चन क्या पूछे गए हैं। चक्रवृद्धि ब्याज से देखिए क्वेश्चन पूछा गया है और इसमें एक क्वेश्चन जो है वो अगला क्वेश्चन प्रतिशत से पूछा गया है। अगला क्वेश्चन जो हमारा है, यदि किसी समांतर श्रेणी के पहले चौदह पदों का योग एक हजार पचास हो, इसका पहला पद दस है तो इसका समांतर श्रेणी का बीसवां पद क्या होगा? यानी समांतर माध्य से क्वेश्चन पूछा गया है। मैथ को छोड़ते हैं फिलहाल, मैथ की भी आंसर की मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। सॉल्व करके तो नहीं बता पाऊंगा, लेकिन हाँ बता दूंगा मैं आप लोगों को। साइंस से देखिए क्वेश्चन पूछे गए हैं, मृत जीवों के अपघटक हैं। विद्युत चुंबक का कोर बनाने के लिए सामान्यतः उपयोग की जाने वाली सामग्री है, यह क्वेश्चन पूछा गया था। अनॉर्थोलॉजी अध्ययन है, तो अनॉर्थोलॉजी जो अध्ययन है ये किसका अध्ययन है, ये क्वेश्चन देखिए पूछा गया था। इसरो द्वारा चंद्रयान थ्री के इसरो द्वारा चंद्रयान थ्री को प्रक्षेपित किए जाने का दिनांक है, ये क्वेश्चन देखिए पूछा गया था। पौधों की जड़ों में मृदा के जल प्रवेश का कारक है, पानी में घुलने पर उसे कठोर बनाने वाला यौगिक है, यह क्वेश्चन पूछा गया था। जल परागित पुष्पों में परागकण होते हैं, यह क्वेश्चन था। कौन सी ग्रंथि दोनों अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी के रूप में कार्य करती है, यह क्वेश्चन पूछा गया था। पाठ्य योजना के मुपानों का क्रम होता है, यह क्वेश्चन पूछा गया था। एक ऐसी स्थिति जहां लोगों का एक समूह रुचि के एक विशिष्ट क्षेत्र के बारे में कुछ विचार करने के लिए मिलता है को जाना जाता है, यह क्वेश्चन पूछा गया था। पुरुषों और महिलाओं के लिए निष्पक्ष होने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, यह क्वेश्चन पूछा गया था।
निम्नलिखित में से कौन सा रिकॉर्ड विद्यालय में छात्र के लिए अनुरक्षित सूचनाओं का संकलन है? संविधान के अनुच्छेद डैश के अनुसार भारत की आधिकारिक भाषा में हिंदी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। क्वेश्चंस देख लीजिए, आंसर तो मैं आपको बता ही दूंगा, थोड़ा आपको थोड़ा इंतजार करना होगा। ऐसा नहीं है कि आंसर तुरंत छांट लूं, आंसर को छांटने में टाइम लगता है। निम्नलिखित में से कौन सी दर्शन शास्त्र की विशेषता नहीं है? थोड़ा सा आपको वेट करना होगा उसके लिए। अगर आपको सही आंसर की चाहिए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। लोकतंत्र एक विचारधारा के रूप में इस सिद्धांत पर आधारित है कि प्रतिस्थानिक पुनर्वर्णन पद किससे संबंधित है? यह क्वेश्चन देखिए पूछा गया था। गहने के अधिगम सोपान में विभेदी अधिगम के बाद कौन सा अधिगम आता है? यह क्वेश्चन पूछा गया था। पावलोव के क्लासिक अनुबंधन सिद्धांत का सार है, यह क्वेश्चन था। एक बालक पहले अपनी माता से, फिर अपनी चाची से और फिर सभी महिलाओं के भय महसूस करता है, यह उदाहरण है। निम्नलिखित में से किसे आधुनिक भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहते हैं? यह क्वेश्चन पूछा गया था। वह विज्ञान जो उन वस्तुओं का अध्ययन करता है और भौतिक दर्शन से परे है, क्या कहलाता है? शारीरिक, मानसिक और व्यक्तित्व विकास की बुनियादी नींव किस काल में रखी जाती है? पियाजे के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कारक विकास को प्रभावित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? विद्यालय सामाजिक संस्थाएं होती हैं क्योंकि वे, ये क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया, निम्नलिखित में से कौन सी धीमी गति से सीखने वालों वालों की विशेषता नहीं है? एक बच्चा जो डॉग को गॉड या बैट को टैप के रूप में पढ़ता है, यह अधिगम अक्षमता किस श्रेणी में आता है? शिक्षा के माध्यम से लोकतंत्र के संरक्षण और सुदृढ़ीकरण को विकसित करना किस आयोग का उद्देश्य है? यह क्वेश्चन देखिए पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया था। हम बड़े पैमाने पर उत्पादन नहीं चाहते, लेकिन हम जनता के लिए उत्पादन चाहते हैं कि वकालत जो है किसने की थी? ज्ञान मीमांसा दर्शन शास्त्र की वह शाखा है जो किस सिद्धांत से संबंधित है? मौलिक अधिकारों की निम्नलिखित में से किस श्रेणी में अस्पृश्यता का उन्मूलन शामिल है? धर्म सामाजिक परिवर्तन में एक बड़ी बाधा के रूप में कार्य करती है क्योंकि, पूरा मैंने पेपर देखा है, पेपर बहुत ही अच्छा आया है, बहुत ही सिंपल सा पेपर आया है, तो इसे आप बोल सकते हैं इजी टू मॉडरेट। अधिगम का अधिगम का अतिदृष्टिपूर्ण सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया? थार्नडाइक, इसमें निशान लगाए बच्चे ने। प्रेरणा का आंतरिक बलों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? यह क्वेश्चन देखिए पूछा गया था। एक छात्र द्वारा दिए गए गलत उत्तर पर प्रतिक्रिया करने का सबसे अच्छा तरीका है। किसने कहा बच्चे नैतिक विकास की विभिन्न अवस्थाओं से गुजरते हैं जो आयु से संबंधित होती हैं? स्मृति प्रक्रिया की द्वितीय अवस्था कौन सी है? किसने माना है कि सामयिक बुद्धि में अपने स्वयं के द्वारा और दूसरों के संवेगों को नियंत्रित करने की योग्यता, उनके भेदभाव करने और किसी के चिंतन और कार्य का मार्गदर्शन करने के लिए इस जानकारी का उपयोग करने की क्षमता है।
किस विचार समुदाय ने शक्ति को राजनीतिक विज्ञान की धुरी के रूप में प्रतिष्ठित किया है? कौटिल्य निम्नलिखित में से किस ज्ञान को कौन सी चार शाखाओं का उल्लेख किया है? भारतीय संविधान की छठी अनुसूची के अंतर्गत विशेष प्रशासकीय प्रावधान निम्नलिखित में से किस जनजाति क्षेत्रों के लिए किए गए हैं? क्वेश्चन तो काफ़ी पूछे गए हैं, अगर पढ़ के मैं आपको सुनाने लगा तो वीडियो काफ़ी लंबा बन जाएगा। आप क्वेश्चन ऐसे देख लीजिए। पीडीएफ आपको देखिए हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ज्वाइन हो जाइए, पीडीएफ आपको वहीं पर मिल जाएगी। क्वेश्चन पढ़ लीजिए अपने आप, क्योंकि मैं आपको अगर पढ़ के सुना तो वीडियो काफ़ी लंबा बन जाएगा। पेपर बहुत ही ईजी आया है, ज़्यादा हार्ड पेपर नहीं है, मैंने देखा है, करंट अफेयर्स हो या फिर जीके जीएस हो या फिर हिंदी हो या फिर मैथ हो, पेपर बहुत ही अच्छा आया है। टोटल इसमें हमारे ख्याल में 150 क्वेश्चन लगता है पूछे गए हैं इसमें। साइंस के भी क्वेश्चन देखिए इसमें पूछे गए हैं, साइंस के भी। पूरी आंसर की मैं आपको थोड़ी देर में प्रोवाइड करा दूंगा, आपको थोड़ा वेट करना होगा उसके लिए। ऐसा नहीं है कि आंसर की तुरंत आंसर की मैच हो जाए, आंसर आंसर छांटने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो आप थोड़ा वेट कर लीजिए, ठीक है।